हेलो फिर्ण्स हमारे चैनल पर आपका स्वागत है मैं हूँ टोटन रॉय आपको तो दिखाई दिया हमारे पास है आज M.I. का दो पावर बैंक एक है 20,000 का और एक है 10,000 का आज हम इसका अन्बॉक्सिंग करने वाले हैं और आपको बताएंगे इसका स्पेसिफिकेशन क्या है और ये वीडियो स्पॉंसर किया है गोस्वामी टेलीकॉम ने मैं डेस्किप्शन में इसका डीटेल दे दूँगा हमारे पास है 2 M.I. का पावर बैंक एक है 10,000 इमेज का और दूसरा है 20,000 इमेज का दोनों पावर बैंक में ही फास्ट चार्जिंग अबिलेबल है जैसी के आप देख सकते हैं और बॉक्स के उपर हमें देखने को मिलता है 2-way Quick Charge Intelligent Power Output और ये पावर बैंक 20,000 इमेज का जो है इसका प्राइस लगभग 1499 यानी 1499 रूपीज है और बॉक्स के साइड में आपको एक scratch and check details मिलेगा आप उसको scratch करके MI का जो website है उधर पे जाके इस product को verify भी कर सकते हैं चलिए 10,000 इमेज का जो है उसको देख ले थे हैं आपको बॉक्स के उपर same as a 20,000 इमेज का जो बॉक्स के उपर आपको देखने को मिला इधर पे भी आपको same देखने को मिलेगा और नीचे भी आपको made in India लिखा हुआ दिखा मिलेगा और इसके पीछे जो है सेम आपको scratch and check जो है वो आपको देखने को मिल जाता है और पीछे इसका पूरा details manufacturing और बाकी जो आपको product name इसका serial number और बाकी जो है आपको देखने को मिल जाएगा और इसका price लगबग 899 रूपीज है और मैं description में दोनों product का ही link दे दूँगा आप जाके check कर सकते हैं तो चलिए box को open करके देख लेते हैं इसके अंदर हमें क्या देखने को मिलता है मैं पहले 10,000 image को इसको manual और एक box काफी अच्छे से pack किया गया है चलिए मैं 20,000 जो बड़ा वाला है उसको मैं खोल लेता हूँ तो same as हमें box को open करते ही हमें इसका manual मिल जाता है जैसे का अब देख सकते हैं इसके अंदर इसका पूरा details और port वगरा काफी कुछ दिया हुआ है तो दोनों का ही box जो है वो अच्छी तरह से बहुत ही अच्छी तरह से pack किया गया है चलिए देख लेते हैं box के अंदर हमें क्या मिलता है चलिए बहुत अच्छा है और इसके साथ हमें एक type 2 USB cable देखने को मिलता है इससे आप power bank को charge भी कर सकते है और type 2 वाला जो phone है या कोई device है आप इस cable के थूर आप उसको charge भी कर सकते है और दोनों box के अंदर हमें सेम चीज देखने को मिल जाता है चलिए देख लेते हैं power bank को इसको तो बहुत अच्छी तरह से wrap करके pack किया गया है चलिए जो 10,000 है इसको हम open कर लेते हैं यह इसका color जो है यह red है काफी अच्छा है काफी smooth भी है और इस USB port और साथ में एक switch भी दिया हुआ है आप इस switch से power bank में कितना charge भाकी है उसको check भी कर सकते हैं चलिए देख लेते हैं दूसरे power bank को यानि 20,000 जो है उसको देख लेते हैं और इसका भी packing सेम है जैसी कि आप देख सकते हैं बहुत अच्छी तरह से इसको pack किया गया है जैसी कि आपको दिखाई दे रहा है इसका color जो है यह black है और जो तिंथ हो दिने मिच को जैसे आपने देखा उससे यह थोड़ा heavy भी है और मोटा भी है और नीचे की तरफ हमें इसका पूरा details देखने को मिल जाता है जैसी कि आप देख सकते हैं और उपर हमें MI का logo देखने को मिलता है लेकिन जो 10,000 है उससे 20,000 जो है वो काफी heavy है और मोटा भी है जैसी कि आप देख सकते हैं दोनों का look काफी premium है और काफी अच्छा भी है तो यहाँ पे हमें इसका port देखने को मिल जाता है दो USB port और एक USB 2 port और साइट पे हमें एक power check button जैसी कि आप देख सकते हैं यहाँ दिखाई दे रहा है और इसका indicator भी blink कर रहा है इससे आप power bank में कितना charge बाकी है वो check कर सकते हैं तो इसका look तो काफी premium है matte finish भी है आप देख सकते हैं दोनों power bank का ही look काफी premium है और इस price में तो इतना look तो बनता है ना दोस्तो और तो हमें खास कुछ इधर देखने को नहीं मि अगे तो एक like कर दीजिएगा इस तरह आगे वीडियो पाने के लिए हमारे साथ बने रहे हमारे चैनल को subscribe जरूर कीजिए आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में